दोस्तों, सभी हैलोऐल्केन में कार्बन के साथ हैलोजन जुड़ा होता है। कार्बन और हैलोजन के बीच यह बंध सहसंयोजक बंध होता है। दोस्तों, कार्बन के बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं और हैलोजन के बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। हाइड्रोजन के बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है। हाइड्रोजन अपने एक इलेक्ट्रॉन का कार्बन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा करता है और हैलोजन का एक इलेक्ट्रॉन कार्बन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा करता है और इस तरह से कार्बन का अष्टक पूरा हो जाता है। मतलब कार्बन के पास दो, दो, दो और दो, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं और इसी तरह हैलोजन का अष्टक पूरा हो जाता है। इस प्रकार बना बंध सहसंयोजक बंध कहलाता है। एक इलेक्ट्रॉन युग्म के साझे से बने बंध को एक सीधी रेखा से दर्शाते हैं। दोस्तों, प्रत्येक सहसंयोजक बंध में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और इन इलेक्ट्रॉन को आबंध युग्म कहते हैं। हैलोजन परमाणु पर तीन इलेक्ट्रॉन के जोड़े होते हैं और ये इलेक्ट्रॉन बंध निर्माण में भाग नहीं लेते। इन इलेक्ट्रॉन को एकाकी युग्म कहते हैं। यहाँ पर आबंध युग्म एक है और यहाँ पर एकाकी युग्म तीन है। दोस्तों, हैलोजन की विद्युत ऋणता अधिक होती है तो बंध में उपस्थित दोनों इलेक्ट्रॉन हैलोजन के समीप चले जाते हैं तो हैलोजन पर थोड़ा ऋणावेश आ जाता है। थोड़े ऋणावेश को इस तरह से दर्शाते हैं और कार्बन पर थोड़ा धनावेश आ जाता है। जब कार्बन-हैलोजन बंध टूटता है तो दोनों इलेक्ट्रॉन हैलोजन के पास चले जाते हैं। इन दोनों में से एक इलेक्ट्रॉन हैलोजन का इलेक्ट्रॉन है और दूसरा इलेक्ट्रॉन कार्बन का इलेक्ट्रॉन है, तो हैलोजन में केवल एक इलेक्ट्रॉन की वृद्धि होती, एक इलेक्ट्रॉन अधिक हो जाता है तो हैलोजन पर पूरा ऋणावेश आ जाता है और यह ऋणावेश माइनस वन होता है। कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन उससे दूर चला जाता है तो कार्बन पर एक धनावेश आ जाता है।
दोस्तों, जब बंध टूटता है और बंध के दोनों इलेक्ट्रॉन किसी एक परमाणु के पास चले जाते हैं तो इस प्रकार बंध का टूटना विषम अपघटनीय विदलन कहलाता है। परंतु दोस्तों, जब बंध इस प्रकार से टूटता है कि बंध में उपस्थित एक इलेक्ट्रॉन हैलोजन पर चला जाता है और दूसरा इलेक्ट्रॉन कार्बन पर चला जाता है, तो इस प्रकार बंध का टूटना सम अपघटनीय विदलन कहलाता है। और जब इस प्रकार से बंध टूटता है तो दोस्तों मुक्त मूलक बनते। दोस्तों, अब हम कार्बन के संकरण की बात करते हैं तो यहाँ पर कार्बन चार सिग्मा बंध बनाता है और दोस्तों सिग्मा बंध का निर्माण संकरित कक्षक से होता है। चार सिग्मा बंध का मतलब चार संकरित कक्षक। कार्बन परमाणु में एक एस कक्षक और तीन पी कक्षक आपस में मिलकर चार नए कक्षक बनाते, इसे sp3 संकरण कहते। एस कक्षक गोलाकार होता है, पी कक्षक डमलाकार होते हैं और ये चारों कक्षक आपस में मिलकर चार नए कक्षक बनाते हैं और इन चारों नए कक्षक की आकृति और ऊर्जा समान होती है। ये चारों संकरित कक्षक चतुष्फल की आकृति में व्यवस्थित होते हैं और इस व्यवस्था में दो संकरित कक्षक के बीच का कोण 109.5 डिग्री होता है। इसे चतुष्फलकीय कोण कहते हैं। इनमें से दो संकरित कक्षक व्हाइट बोर्ड के तल में होते हैं और यह संकरित कक्षक इस व्हाइट बोर्ड के पीछे की ओर होता है और यह संकरित कक्षक व्हाइट बोर्ड के ऊपर की ओर मतलब आपकी ओर होता है। और इन संकरित कक्षक को यहाँ पर हम इस तरह से दर्शाते हैं। हैलोजन का पी कक्षक संकरित कक्षक के साथ मिलकर सिग्मा बंध बनाता है। जब दो अलग-अलग परमाणुओं के कक्षक आपस में मिलते हैं तो इसे अतिव्यापन कहते हैं। ये तीनों संकरित कक्षक दूसरे परमाणुओं के साथ सिग्मा बंध बनाते हैं। हाइड्रोजन परमाणु में एस कक्षक होता है जिसके साथ यह संकरित कक्षक सिग्मा बंध बनाता है।
तो इस तरह से एक कार्बन परमाणु चार सिग्मा बंध बनाता है और इस कार्बन परमाणु का संकरण sp3 होता है। दोस्तों, हैलोऐल्केन के रासायनिक गुणों को समझने के लिए, हैलोऐल्केन की रासायनिक अभिक्रियाओं को समझने के लिए कार्बन-हैलोजन बंध की प्रकृति को समझना बहुत जरूरी। तो दोस्तों, हमने देखा कि हैलोजन पर थोड़ा ऋणावेश आ जाता है और कार्बन पर थोड़ा धनावेश आ जाता है। यहाँ पर ऋण ध्रुव और धन ध्रुव उत्पन्न हो जाते हैं, दो ध्रुव उत्पन्न हो जाते हैं, इसे द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। दोस्तों, फ्लुओरीन की विद्युत ऋणता सबसे अधिक होती है, फ्लोरीन से कम क्लोरीन की होती है, क्लोरीन से कम ब्रोमीन की और ब्रोमीन से कम आयोडीन की होती है। तो जब यहाँ पर हैलोजन के स्थान पर फ्लुओरीन होता है तो द्विध्रुव आघूर्ण का मान अधिक होता है, क्योंकि फ्लुओरीन की विद्युत ऋणता बहुत अधिक होती है। परंतु जब यहाँ पर आयोडीन होता है तो द्विध्रुव आघूर्ण का मान बहुत कम होता है, क्योंकि आयोडीन की विद्युत ऋणता कम होती है। परंतु दोस्तों, यहाँ पर हम फ्लुओरीन की बात नहीं करते, क्योंकि फ्लुओरीन की विद्युत ऋणता बहुत अधिक होती है, इसकी क्रियाशीलता बहुत अधिक होती है। तो यहाँ पर केवल हम क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन इन तीन हैलोजन तत्वों की बात करते हैं। दोस्तों, कार्बन-हैलोजन बंध की लंबाई अधिक होने पर बंध कमजोर हो जाता है, बंध दुर्बल हो जाता है और आसानी से टूट जाता है। जब हम बंध लंबाई की बात करते हैं तो कार्बन और आयोडीन के बीच बंध की लंबाई सबसे अधिक होती है, क्योंकि आवर्त सारणी के एक वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर हैलोजन तत्वों का परमाणु आकार बढ़ता है। इन सभी में कार्बन परमाणु का आकार तो समान होता है, परंतु आयोडीन का परमाणु आकार बड़ा होता है और क्लोरीन का परमाणु आकार छोटा होता है। आकार बड़ा होने के कारण कार्बन और आयोडीन के बीच बंध की लंबाई अधिक होती है और जिस बंध की लंबाई अधिक होती है वह बंध कमजोर होता है, आसानी से टूट जाता है, तो यह बंध दुर्बल होता है।
और दोस्तों, वह अणु जिसका बंध आसानी से टूट जाता है वह अणु अधिक क्रियाशील होता है। दोस्तों, क्या आप बता सकते हो क्लोरोमेथेन, ब्रोमोमेथेन और आयोडोमेथेन, इन तीनों में से सर्वाधिक क्रियाशील अणु कौन सा है? तो इन तीनों में सर्वाधिक क्रियाशील आयोडोमेथेन होता है, क्योंकि यहाँ पर कार्बन और आयोडीन के बीच बंध की लंबाई अधिक होती है, बंध सरलता से टूट जाता है, यह बंध दुर्बल होता है। इस कारण आयोडोमेथेन की क्रियाशीलता क्लोरोमेथेन और ब्रोमोमेथेन की तुलना में अधिक होती है। दोस्तों, जब हम द्विध्रुव आघूर्ण की बात करते हैं तो क्लोरोमेथेन का द्विध्रुव आघूर्ण तीनों अणुओं में सबसे अधिक होता है, क्योंकि क्लोरीन की विद्युत ऋणता ब्रोमीन और आयोडीन की तुलना में अधिक होती है। विद्युत ऋणता का मतलब बंध के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता, और यह क्षमता क्लोरीन की अधिक होती है, तो क्लोरीन बंध के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर अधिक आकर्षित करता है, तो इस पर ऋणावेश आ जाता है और कार्बन पर धनावेश आ जाता है, यहाँ पर द्विध्रुव उत्पन्न हो जाता है। तो क्लोरोमेथेन का द्विध्रुव आघूर्ण अधिक होता है और आयोडोमेथेन का द्विध्रुव आघूर्ण कम होता है, क्योंकि यहाँ पर आयोडीन की विद्युत ऋणता क्लोरीन की तुलना में कम होती। दोस्तों, आवर्त सारणी के वर्ग सत्रह के तत्वों को हैलोजन तत्व कहते हैं। जब आवर्त सारणी के एक वर्ग में ऊपर से नीचे जाते हैं तो इन तत्वों का परमाणु आकार बढ़ता है। नाभिक में प्रोटॉन होते हैं और प्रोटॉन धनावेशित होते हैं, तो नाभिक भी धनावेशित होता है। इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है। नाभिक का धनावेश इलेक्ट्रॉन के ऋणावेश को अपनी ओर आकर्षित करता है, इसे नाभिकीय आकर्षण बल कहते हैं। दोस्तों, जब परमाणु आकार बढ़ता है तो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन नाभिक से दूर होते जाते हैं और इन इलेक्ट्रॉन पर नाभिक का आकर्षण बल कम हो जाता है। मतलब वे सभी तत्व जिनका परमाणु आकार बड़ा होता है, उन तत्वों की इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता कम होती है। यह क्षमता विद्युत ऋणता कहलाती। जब हम एक वर्ग में ऊपर से नीचे जाते हैं तो परमाणु आकार बढ़ता है और इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता कम होती जाती है।
मतलब ऊपर से नीचे जाने पर विद्युत ऋणता में कमी होती। दोस्तों, चैप्टर को समझने के लिए इन छोटी-छोटी बातों को समझना बहुत ज़रूरी। दोस्तों, हैलोऐल्केन के विरचन की छह विधियों को हमें समझना है। विरचन का मतलब होता है बनाने की विधियाँ। दोस्तों, वे सभी अभिक्रियाएं जिनका नाम होता है, वे अभिक्रियाएं एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होती। यहाँ पर तीन अभिक्रियाएं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, फिंकेलस्टाइन अभिक्रिया, स्वार्ट्ज अभिक्रिया और हुन्सडीकर अभिक्रिया।